हेलो बच्चों, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे गाला का पेपर नंबर फोर, ठीक है। पेपर नंबर टू और थ्री हमने ऑलरेडी आपके लिए सॉल्व कर दिया, जो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा। पेपर नंबर फोर में हम बच्चों इसी पैटर्न में जाएंगे। सबसे पहले हम सेक्शन ए करेंगे, फिर सेक्शन बी, सेक्शन सी और सेक्शन डी, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारे सेक्शन ए से, जहां पर हमारे पास कुछ एमसीक्यूज होंगे। सबसे पहले जो हम जानते हैं, तो यहाँ पर देख लेते हैं क्या दिया हमको। तो स्टार्ट करते हैं हमारे सेक्शन ए से, जहाँ पे सबसे पहले हम देखने वाले हैं हमारे एमसीक्यूज, ठीक है। एमसीक्यू में आप देखो क्या दिया है, answer the following question one to twenty four as directed, ठीक है। इसमें सबसे पहले आपके ये आएगा choose and correct alternative from those alternative given below for the following statement, यानी यहाँ पे सिंपल सी बात है, आपको एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए कहा गया है, ठीक है। इसमें सबसे पहले बच्चों हम हमारा पहला क्वेश्चन ही देख लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा हुआ है वो देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है what is the pH value of an aqueous solution of NH4Cl। NH4Cl की पीएच वैल्यू क्या होगी। अब NH4Cl जो है बच्चों ये अमोनिया से बना है, ठीक है। अमोनिया जो है एक नाइट्रोजनस वेस्ट है और ये नेचर में थोड़ी सी आप कह सकते हो कि एसिडिक या बेसिक में से क्या होगी, ये आपको कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि थोड़ी सी नेचर में एसिडिक होती है, ठीक है। नेचर में कैसी होगी, एसिडिक होगी। अब एसिडिक चीज़ है तो उसका पीएच कहाँ होना चाहिए, सेवन से बिलो। तो यहाँ पे आप आंसर में देख सकते हो कि यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर है वो क्या है, pH is less than seven, सात से कम पीएच है इसका, तो ये नेचर में कैसी होगी, एसिडिक होगी, ठीक है। अमोनिया भी नेचर में एसिडिक होता है, ठीक है। तो ये भी जो नेचर में कैसा होगा, एसिडिक होगा। NH4Cl nature में कैसा होगा, एसिडिक होगा, वीक एसिड की फॉर्म में होगा, ठीक है। पीएच इसका पाँच छः सात की रेंज के आस, पाँच छः की रेंज के आसपास होगा और ये इसका पीएच होगा बिलो सेवन, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following is used as food preservator. अब यहाँ पे कुछ नाम दे दिए, आपका नाम भी नहीं, एक तरीके से कंपाउंड दे दिया, C S three O H, C S three C double H, C S three C H O, C S three C O, C S three, ठीक है। यानी एक तरीके से देखो तो पहला वाला आपका अल्कोहल ग्रुप का प्रोडक्ट है, दूसरा आपका एल, कार्बोक्सिलिक एसिड का है, तीसरा आपका एल्डिहाइड का है और चौथा आपका कीटोन का है, ठीक है। इसमें से आपको याद रखना है कि जो अल्कोहल है वो तो प्रिजर्वेटिव की तरह यूज नहीं होगा, तो उसको आप छोड़ दो। इसके अलावा आपके पास एल्डिहाइड और कीटोन जो है वो भी प्रिजर्वेटिव की तरह यूज नहीं होते। ज़्यादातर प्रिजर्वेटिव की तरह यूज होता है आपका विनेगर, और विनेगर का जो फॉर्मूला होता है वो एसिटिक एसिड है एक तरीके से, ठीक है, जिसको हम मेथनोइक, एथेनॉइक एसिड भी कहते हैं, ठीक है। तो यानी यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है उसके ऊपर अगर आप ध्यान दें तो ये आपको यहाँ क्लियरली विजिबल हो रहा है कि आपको याद रखना है कि एसिड फॉर्म में होगा, यानी ethanoic acid C S three C double H, जिससे विनेगर बनता है, जिसको हम एसिटिक एसिड भी कहते हैं। आपने इसकी प्रॉपर्टी पढ़ी होगी, जब आपने एथेनॉइक एसिड की प्रॉपर्टीज पढ़ी होंगी तो वहाँ आपने पढ़ा होगा इसको एसिटिक एसिड भी कहते हैं। ये बहुत जल्दी जम जाता है, इस वजह से इसको ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी कहते हैं। यानी कि हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, C S three C double H, जिसके आपके पास तीन नाम है एक तरीके से, एथेनॉइक एसिड जिसे हम एसिटिक एसिड भी कहते हैं और कॉमनली इसे हम विनेगर के नाम से जानते हैं, जो एज अ प्रिजर्वेटिव यूज किया जाता है। और इस एसिटिक एसिड को हम ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी कहते हैं। इसके पीछे का रीजन मैंने आपको बता दिया कि इसका फ्रीजिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा लो होता है, तो बहुत जल्दी जम जाता है ये, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है after the digestion of protein into which simple substance does it get converted, यानी प्रोटीन का डाइजेशन होने के बाद वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है। तो आपको याद रखना है कि जो फैट होते हैं वो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स एक तरीके से आपके ग्लूकोज में कन्वर्ट होते हैं। तो जो आपका प्रोटीन होता है वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट होता है, जहाँ तक मैं करेक्ट हूँ अगर मुझे दिमाग में याद है तो जो प्रोटीन होता है वो आपका अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट हो जाता है। एक बार वापस क्रॉस चेक भी कर लेते हैं आंसर को, तो हमारा करेक्ट आंसर देख लेते हैं क्या है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है बच्चों, देख सकते हो आप, डी अमीनो एसिड, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, question number four. Question number four को अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे क्या पूछा हुआ है, बोला है an electric heater consume 1.1 kilowatt power when 220 voltage is applied to it, the current flowing through it must be. अब बोला है कि एक इलेक्ट्रिक हीटर है जो कितना पावर कंज्यूम करता है, 1.1 किलो वाट का, ठीक है। कब, जब इसमें से 220 का वोल्टेज दिया जाता है तो इस टाइम पे इसमें से करंट कितना पास हो रहा होगा। तो सिंपल सी बात है कि आपको पावर का एक फॉर्मूला यूज करना है, P is equal to V I, इस फॉर्मूले से इसकी वैल्यू निकालनी है। उसका जो कैलकुलेशन है वो मैंने आपके लिए ऑलरेडी करके रखा है, तो वहाँ पे मैं आपको कैलकुलेशन देख के समझा देता हूँ कि किस तरह से आपको इसका कैलकुलेशन या इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलो चलते हैं सॉल्यूशन की तरफ, और यहाँ पे ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, बट ऑप्शंस से पहले आपको सॉल्व करना पड़ेगा, उसके बाद हम ऑप्शन मैच करेंगे। तो देखो पावर का फॉर्मूला मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to V I. हमको करंट पूछा हुआ है, तो करंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, I is equal to P upon V. Power आपको बोली थी 1.1 किलो वाट, किलो को आप चेंज करोगे तो हो जाएगा 1.1 मल्टीप्लाई में, किलो का मतलब होगा 1000 से मल्टीप्लाई इंटू में वॉट. इसको 1000 से मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा 1100 वॉट. तो वो आपने कन्वर्ट करके यहाँ ऊपर लिखा कि पावर कितनी है 1100 वॉट, और सप्लाई आ रही थी 220 वोल्टेज की, तो 1100 को आप 220 से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर आएगा 5, यानी करंट आपका जो है वो कितने का है, 5 एम्पियर का है। तो करेक्ट ऑप्शन देख लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो करेक्ट ऑप्शन जो बच्चों हमारे लिए वो है हमारा ऑप्शन डी 5 एम्पियर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है यहाँ पे, which of the following always forms virtual image, इनमें से कौन हमेशा वर्चुअल इमेज ही फॉर्म करेगा। तो आपको बहुत सिंपल तरीके से इसे याद रखना है बच्चों कि यहाँ पर कॉन्वेक्स और कॉन्केव के केस में दिया हुआ है। तो अगर आप मिरर के केस में जाते हो तो मिरर में जो आपका कॉन्केव मिरर होता है ये रियल इमेज और वर्चुअल इमेज दोनों बनाता है, जबकि कॉन्वेक्स मिरर जो होता है वो फिक्स पता है उसको कि वो कौन सी इमेज बनाएगा, वर्चुअल इमेज ही बनाएगा। तो वहाँ पे हमको क्लियर होगा कि कॉन्वेक्स मिरर होगा। अब कॉन्वेक्स मिरर होगा तो ऐसे में जहाँ पे भी कॉन्केव मिरर वो ऑप्शन आप काट सकते हो, है ना। तो यानी ऑप्शन ए आप काट दो, ऑप्शन डी आप काट दो। अब आपके पास दो option, option B and option C. अब इसमें आप क्या करोगे, तो आपको जाना है लेंस के केसेस में कि लेंस के केसेस में वर्चुअल इमेज कौन बनाता है। तो लेंस के केसेस में उल्टा हो जाएगा कि अगर मिरर में कॉन्वेक्स मिरर वर्चुअल इमेज बना रहा है तो लेंस में कॉन्वेक्स लेंस रियल इमेज बनाएगा, तो उसका उल्टा, कॉन्वेक्स का उल्टा वहाँ पे कौन होगा, कॉन्केव होगा। तो वहाँ पे कॉन्केव लेंस जो है वो वर्चुअल इमेज बनाएगा। तो मिरर में कॉन्वेक्स मिरर और लेंस में कॉन्केव लेंस, ये जो पेयर होगा ये वर्चुअल इमेज बनाता होगा। तो इसको आपको चेक करना है। तो आप देख सकते हो ऑप्शन बी जो है आपका convex mirror and concave lens, ये करेक्ट ऑप्शन है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या आएगा, ऑप्शन बी के अकॉर्डिंग हमारा करेक्ट आंसर होगा Convex mirror and concave lens, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला एमसीक्यू देखते हैं जो हमारा आखिरी एमसीक्यू है, which phenomena is responsible for the twinkling of stars. Star के ट्विंकल करने के लिए कौन सा फिनोमेना रिस्पॉन्सिबल है? ट्विंकल का मतलब क्या होता है कि स्टार जब ट्विंकल हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है कि एटमॉस्फेयर में बहुत सारी गैसेस है वो मूव कर रही है, यानी एटमॉस्फेयर के साथ कुछ ना कुछ छेड़छाड़ हो रही है। तो एटमॉस्फेयर वर्ड जहाँ जा रहा है वो आप देख लो पहले तो कि पहले एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन दिया है, एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन दिया है, बाकी रिफ्लेक्शन टोटल इंटर रिफ्लेक्शन को छोड़ दो, तो ऑप्शन ए और बी में से करेक्ट है। अब रिफ्लेक्शन का मतलब होता है लाइट टकरा के वापस चले जाए, यानी स्टार से लाइट आए और वापस स्टार के पास चले जाए तो रिफ्लेक्शन बोलेंगे। बट स्टार से लाइट हमारी आंखों तक आ रही है, यानी टकरा के थोड़ी सी बेंड होकर हमारी आंखों में आ रही है, मतलब क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है, यानी कि करेक्ट ऑप्शन है आपका ऑप्शन बी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। ठीक है, तो आपका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। तो इस तरह से हमारे छह एमसीक्यू हो गए। इन छह एमसीक्यू के बाद बच्चों नेक्स्ट जो हमारे पास है वो है फिल इन द ब्लैंक्स. अब फिल इन द ब्लैंक्स जो है ये एमसीक्यू से भी ज़्यादा ईजी है एक तरीके से, क्योंकि यहाँ पर एमसीक्यू में आपके पास तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन होते हैं, बट यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं, यानी आपके करेक्ट आंसर चूज करने के प्रोबेबिलिटी बढ़ के 33% तक पहुंच जाती है, जो एमसीक्यू में 25% पे थी, यानी यहाँ पर आपके करेक्ट आंसर चूज करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा आपको, dash is used in the preparation of tincture iodine. Iodine की प्रिपरेशन में क्या यूज किया जाता है? अब यहाँ पे तीन नाम है, मेथनॉल, एथेनॉल और प्रोपेनॉल। अब इसमें से आप ध्यान से देखो तो प्रोपेनल लिखा हुआ है, प्रोपेनल मतलब एल्डिहाइड आ गया तो एल्डिहाइड तो यूज नहीं होगा। तो अब आपके पास दो ऑप्शन बचे, मेथनॉल या एथेनॉल, ये दो में से एक होगा। हमको ये पता है अल्कोहल यूज करते हैं टिंचर आयोडीन बनाने में, बट अल्कोहल के केस में भी अगर आपने थोड़ा सा ध्यान दिया होगा इस चैप्टर में तो आपने दो मेन चीज़ों की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी इस चैप्टर में, एक एथेनॉइक एसिड की और एक एथेनॉल की। यानी सब पूरे चैप्टर में जो कार्बन के प्रोडक्ट बनते हैं, जो, अ, फंक्शनल ग्रुप के साथ भी बनते हैं, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई दो हैं तो वो दो कौन है, एथेनॉइक एसिड और एथेनॉल। तो एथेनॉल जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर वो क्या होगा, एथेनॉल, क्योंकि टिंचर आयोडीन में भी एज अ सॉल्वेंट कौन यूज होता है, एथेनॉल यूज होता है। मेजर हर जगह पर किसी भी, अ, क्या फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में as a, as a solvent ethanol को ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। यानी यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा हमारा बच्चों वो क्या होगा, वो एथेनॉल होगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं हमारा करेक्ट आंसर क्या है, एथेनॉल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है in somatic cells of human being the chromosomes are found in dash number of pairs. हमको पता है हमारी बॉडी में कितने पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, ये हमसे पूछा हुआ है। तो काफी इजी कि हमारी बॉडी में 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, ये हमें पता है। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, 23। नेक्स्ट पूछा है the SI unit of electric power is. अब पावर का यूनिट क्या होगा, तो यहाँ पे तीन यूनिट है, ओम, एम्पियर एंड वॉट. ओम जो होता है वो रजिस्टर का यूनिट है, एम्पियर करंट का यूनिट है, और जो वॉट है ये बच्चों पावर का यूनिट है। तो यहाँ पे भी हमारा करेक्ट आंसर क्या आएगा, वॉट.
नेक्स्ट देखते हैं, the terminal end of excretory unit opens in the. अब एक्सक्रीटरी यूनिट यानी कि हम बात कर रहे हैं एक तरीके से नेफ्रॉन की, तो नेफ्रॉन का जो एंड है वो कहाँ पर ओपन हो रहा है? तो स्टार्ट तो बोमन्स कैप्सूल से कर रहा है, बोमन्स कैप्सूल से स्टार्ट करते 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 एंड कहाँ पे हो रहा है, वो कलेक्टिंग डक्ट में जाके एंड होता है। कलेक्टिंग डक्ट में सब जगह से यूरिन कलेक्ट होता है, यानी इसमें जो करेक्ट आंसर होगा हमारा वो क्या होगा, वो होगा हमारा कलेक्टिंग डक्ट। अगले क्वेश्चन बच्चों हमसे बोल रहा है dash mirror is used in the headlight of a car. Car की हेडलाइट में कौन सा मिरर यूज होता है? सिंपल सी बात है, हेडलाइट में लाइट को फोकस करना है सामने की तरफ, तो फोकस पर अगर लाइट रखूंगा तो वो टकरा के सामने की तरफ आनी चाहिए, टकरा के पैरेलली आनी चाहिए। तो कौन सा मिरर यूज होगा? कॉन्केव मिरर यूज होगा। तो वहाँ पर जो हमारा करेक्ट मिरर है वो कौन सा मिरर है? कॉन्केव मिरर हम यूज करते हैं हेडलाइट ऑफ कार में, ठीक है। नेक्स्ट बोला है सानिया नेहवाल, ठीक है, सानिया नेहवाल आप सबको पता होगा हमारे देश की बैडमिंटन प्लेयर है। उनके ऊपर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्या पूछा है क्वेश्चन में? Saina Nehwal wins bronze medal in badminton, then the medal would be made of dash metals. अब उनको ब्रॉन्ज मेडल मिला है तो ब्रॉन्ज किससे बनता, बनता है ये आपको पूछा है। तो अब आपको याद रखना है कि ब्रॉन्ज जो है वो कॉपर और टीन की अलॉय है, ठीक है। ब्रॉन्ज जो है वो कॉपर और टीन की अलॉय है, तो यानी कि आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन मिडल वाला जो ऑप्शन है आपके पास, C U and S N, जहाँ पे सी you copper होता है और एस एन जो है वो टीन, टीन को हम एस एन के सिंबल से डिनोट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों अगले फिल इन the blanks की तरफ। चलो फिल इन the blanks खत्म हो गए, ओके। तो अब हम आ जाते हैं ट्रू फॉल्स की तरफ। एक बार आंसर को भी मैं क्रॉस चेक कर लेता हूँ जो मैंने आपके लिए आंसर लिखे हैं कि सबसे पहले क्वेश्चन का जो आंसर लिखा था हमने वो एथेनॉल लिया, राइट, तो एथेनॉल हमारा करेक्ट आंसर है। इसके अलावा दूसरा हमने देखा था तो कितने पेयर ऑफ क्रोमोसोम है, तो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम। फिर पावर का यूनिट what था। फिर, अ, जो हमारे यूरिन कलेक्टिंग सिस्टम है उसका एंड पॉइंट क्या है, तो कलेक्टिंग डक्ट है। मिरर कौन सा होगा, कॉन्केव, और यहाँ पे कॉपर एंड टीन। ये हमारे MCQ, sorry fill in the blanks complete हो गए। अब हम चलते हैं बच्चों हमारे ट्रू फॉल्स की तरफ। ट्रू फॉल्स में क्या क्वेश्चन पूछा है, magnesium is less reactive than sodium, क्या ये सही है या गलत? तो आपको रिएक्टिविटी सीरीज अगर पता होगी तो आपको पता है पोटेशियम और सोडियम सबसे ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, ऐसे में मैग्नीशियम उनसे कम ही रिएक्टिव होगा, तो सीधी सी बात है। तो यहाँ पे यही बोला है magnesium is less reactive than sodium, यानी ये एक ट्रू स्टेटमेंट है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा बच्चों, ट्रू होगा, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका जो आंसर है वो क्या है, पहले वाले का आंसर ट्रू है, ठीक है। चलो अगला फिल इन the blanks देखते हैं बच्चों, उसमें क्या पूछा हमसे। नेक्स्ट वाले में पूछा है in humans sex determination take place when fertilization occurs. अब ये पूछा है कि फर्टिलाइजेशन होने से पहले सेक्स डिटर्मिनेशन होता है या उसके बाद होता है। तो ये कॉमन सेंस है कि बच्चे जब तक मेल गैमेट और फीमेल गैमेट फ्यूज नहीं होंगे तब तक उस जो अंदर एम्ब्रियो फॉर्म हो रहा है उसका या जो जाइगोट फॉर्म हो रहा है उसका सेक्स डिटर्मिनेशन नहीं हो सकता, क्योंकि मेल के पास से जो क्रोमोसोम आ रहे हैं, फीमेल के पास से जो क्रोमोसोम आ रहे हैं वो मिक्स होंगे, उसके बाद ही जो नया जाइगोट बनेगा तभी हमको पता चलेगा जो बेबी बन रहा है वो बेबी मेल है या फीमेल है। तो ये क्लियर सी बात है कि हाँ सेक्स डिटर्मिनेशन होने के लिए फर्टिलाइजेशन का होना जरूरी है। तो ये भी एक करेक्ट स्टेटमेंट है, तो इसका भी आंसर क्या आएगा आपका, ट्रू आएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 14 का भी आंसर हमारा क्या होगा बच्चों, ट्रू होगा।
चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें आपसे बोल रहा है due to atmospheric refraction Tyndall effect is seen. अब बोला एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से क्या टिंडल इफेक्ट होता है? टिंडल इफेक्ट का एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन से कोई लेना देना नहीं है। टिंडल इफेक्ट कब होता है? जब किसी भी एक जगह पे, अंधेरे कमरे में ऐसी जगह पे लाइट आ रही होती है और लाइट की वजह से वहाँ पे जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उनकी वजह से लाइट का पाथ विजिबल हो जाता है, उनको लाइट का रास्ता दिखने लगता है अगर, तो उसको हम टिंडल इफेक्ट कहते हैं। यानी कि यहाँ पर एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन का कुछ भी लेना देना नहीं है। यहाँ पर जो फिनोमेना है वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट का फिनोमेना है। तो हम कह सकते हैं ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स स्टेटमेंट है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा बच्चों वो क्या आएगा? फॉल्स आएगा। ठीक है, चलो वो भी देख लेते हैं यहाँ पे कि हमारा जो आंसर है वो क्या है, फॉल्स है। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन बच्चों आपसे पूछ रहा है यहाँ पे ये tooth decay starts when pH of the mouth is lower than 5.5। तो ये चीज़ हमको पता है, हमने पढ़ा है यहाँ पे पीएच वाले टॉपिक में कि टूथ डिके कब स्टार्ट होता है, जब माउथ का पीएच 5.5 से कम होता है। तो ये करेक्ट चीज़ है, राइट। ये तो ये स्टेटमेंट भी हमारा कैसा होगा, ट्रू। यानी इस वाले के अंदर तीन ट्रू थे, एक फॉल्स था। ठीक है, तीसरा वाला फॉल्स था और चौथा वाला भी क्या है, ट्रू स्टेटमेंट है। तो यहाँ पर ट्रू फॉल्स भी खत्म हुए। अब नेक्स्ट हमको बात करनी है बच्चों वन वर्ड आंसर या वन सेंटेंस आंसर की। यहाँ पे बोला है आपको answer the following question as directed. ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, इसमें हमसे बोला है what deficiency in our diet causes disease of goitre. Goitre का डिजीज किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होता है? तो हमको ये पता है कि गोइटर जो है ये थायराइड की बीमारी, यानी थायरोक्सिन हार्मोन के प्रोड्यूस ना होने की वजह से थायराइड ग्लैंड जो है हमारी वो स्वेलअप हो जाती है। और जो थायराइड ग्लैंड है इसको थायरोक्सिन बनाने के लिए क्या चाहिए, इसको चाहिए आयोडीन। यानी कि किसकी डेफिशिएंसी की वजह से गोइटर हो रहा है, आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से। तो यहाँ पर जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा, आयोडीन आएगा। तो वो हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो हमारा पहला आंसर क्या आएगा, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा बच्चों यहाँ पे आयोडीन डेफिशिएंसी। ठीक है, ये 17 वाले का आंसर मिल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A cross between tall and short pea plants result into all being tall, which trait is tallness. अब आपको पता है मेंडल ने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, एक टॉल प्लांट लिया था, एक शॉर्ट प्लांट लिया था, उनकी प्रोजेनी क्रिएट की थी जिससे हमारी एफ वन जनरेशन बनी, जिसमें सारे प्लांट टॉल थे। तो वहां पर हमको बताया गया था कि दो टाइप के ट्रेट्स दिख रहे हैं, एक डोमिनेंट ट्रेट है और एक रिसेसिव ट्रेट है। जो चीज़ निकल के सामने आ रही है उसे हम डोमिनेंट कहेंगे और जो अंदर ही अंदर कहीं पर है उसे हम रिसेसिव कहेंगे। यानी कि हमको ये तो पता है कि उन प्लांट के पास टॉलनेस और शॉर्टनेस दोनों ही ट्रेट हैं, क्योंकि दो अलग अलग प्लांट से वो गुण गए हुए हैं, यानी वो प्रॉपर्टीज दोनों की प्रॉपर्टीज उनके पास है, बट विजिबल कौन सी प्रॉपर्टी हो रही है, दिख कैसा रहा है प्लांट। अगर टॉल दिख रहा है तो जो डोमिनेंट ट्रेट है वो क्या होगा, टॉलनेस होगा। यानी यहाँ पे यही पूछा है कि टॉलनेस कैसा ट्रेट है, तो डोमिनेंट ट्रेट है क्योंकि वो निखर के सामने आ रहा है। जबकि जो रिसेसिव ट्रेट है वो क्या होगा, शॉर्टनेस, क्योंकि वो अंदर कहीं ना कहीं छुपा हुआ है। आगे और जनरेशन क्रिएट की जाएंगी तो वहां पर शायद तक रिसेसिव ट्रेट यानी एक दो प्लांट छोटे भी आ सकते हैं। यानी एफ वन के बाद अगर एफ टू जनरेशन हो तो हो सकता है वहां पे तीन प्लांट बड़े हो बट एक प्लांट छोटा आ जाए, जिससे हमको पता चल रहा है कि ये ट्रेट भी इनके अंदर कहीं ना कहीं छुपा हुआ था बट निकल के सामने नहीं आया था और बहुत ही रेयरली निकल के सामने आता है। ऐसे में वो शॉर्टनेस जो है वो रिसेसिव ट्रेट है और जो टॉलनेस है वो एक डोमिनेंट ट्रेट है। तो इसका आंसर क्या आएगा, डोमिनेंट ट्रेट। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, डोमिनेंट ट्रेट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, write the name of the most front part of human eye. हमारी आईज का सबसे फ्रंट वाला जो पार्ट है इसका नाम बताना है हमको। तो अगर आपको ध्यान से याद हो तो सबसे आगे का जो पार्ट है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं कॉर्निया। ठीक है, कॉर्निया सबसे आगे का एक पार्ट होता है जो ट्रांसपेरेंट होता है, जिसके अंदर लाइट एंटर करती है, जिसके थ्रू हमारी आईज के अंदर। ठीक है, तो सबसे आगे का सबसे फ्रंट का ट्रांसपेरेंट पार्ट जो है वो क्या है, कॉर्निया। तो इसका जो आंसर हम वो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, the cornea. अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, यहाँ पे क्या बोला है, इस क्वेश्चन में आपको बोला है कि find the right and right find and write the mismatch pair from the following. इनमें से कौन सा पेयर मिसमैच है ये आपको बताना है। तो पहला बोला है ओपन की, तो ये हमको करेक्ट पता है कि ओपन की, क्योंकि अगर बीच में डॉट होता, ये जो पहला स्ट्रक्चर दिख रहा है इस स्ट्रक्चर में बीच में अगर डॉट होता कहीं पे, है ना, कहीं पे डॉट होता तो हम बोल सकते थे कि ये क्लोज की है, बट ये ओपन की है, सही है। दूसरा वाला जो स्ट्रक्चर है एमीटर का, उसमें भी आप देख सकते हो कि प्लस माइनस ए लिखा हुआ और एमीटर लिखा, ये भी सही। गलत कौन सा है आपका, जो सबसे लास्ट में कि यहाँ पे जो स्ट्रक्चर बना है वो बना है वोल्ट मीटर का और नाम दिया है इलेक्ट्रिक सेल, यानी ये मिसमैच पेयर है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी, ये मिसमैच पेयर है। तो यही हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये हमको यहाँ पे लिख लेना है कि हमारा ऑप्शन सी जो है, यानी कि वोल्ट मीटर उसके साथ में जो इलेक्ट्रिक सेल हमने लिख के रखा है, यही हमारा एक करेक्ट आंसर है जो मिसमैच पेयर का है, यानी ये हमारा मिसमैच्ड पेयर है। अब इसके बाद बच्चों नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमसे पूछ रहा है यहाँ पे match the following pair correctly. यहाँ पे अब आपके पास जो चार क्वेश्चन आएंगे वो कौन से आएंगे, मैच the following वाले। ठीक है, तो पैटर्न I think आपको समझ में आ रहा होगा। इसी टाइप का पैटर्न आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। तो इसी तरीके से आपको तैयारी रखनी है कि किस किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। और ये क्वेश्चन देख के आपको आइडिया तो लग गया होगा कि एटलीस्ट 24 में से 20 क्वेश्चन तो आप करेक्ट कर लोगे अगर आपने क्लास में सिर्फ थोड़ा सा भी ध्यान दिया। कोई, कोई भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं पूछा गया है, बहुत ही ज़्यादा सुपरफिशियल नॉलेज ही आपसे पूछी जा रही है, जो ऊपर की नॉलेज है वही पूछी जा रही है, तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, अगर आपने एक बार भी चैप्टर को ध्यान से पढ़ा हुआ है, आपने अपने क्लासेस में ध्यान दिया हुआ है, तो आप इजीली ये 24 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। चलो यहाँ पे देखते हैं मैच the following में पहला क्वेश्चन आपसे क्या दिया हुआ है। यहाँ बोला है आपको मेडुला, तो मेडुला जो है वो क्या काम करता है, तो मेडुला का काम बच्चों ये देखना है हमको। और दूसरा बोला है सेरिबेलम, कि सेरिबेलम क्या काम करता है। ठीक है, दूसरा पार्ट क्या है हमारा सेरिबेलम, ये क्या काम करता है। तो मेडुला और सेरिबेलम दोनों के दोनों ही आपके एक तरीके से हाइंड ब्रेन के पार्ट है। ठीक है, मेडुला और सेरिबेलम में अगर आप याद रखो तो सेरिबेलम जो है इसका मेन काम होता है आपकी बॉडी के पोस्चर मेंटेन करना, है ना, बॉडी का बैलेंस बनाना, ये सब काम होता है। तो पहला आप देख सकते हो ऑप्शन ए के दिया बैलेंस ऑफ बॉडी। तो बैलेंस ऑफ बॉडी जो होगा वो किसके अंदर देखने को मिलेगा आपको, सेरिबेलम के अंदर, यानी इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, बैलेंस ऑफ बॉडी। अब मेडुला जो है ये कुछ इनवॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल करता है, जैसे कि ब्लड प्रेशर बढ़ाना, सेलिवेशन क्रिएट करना, वॉमिटिंग। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिख रहा है सेलिवेशन, यानी ये आपको किसमें देखने को मिलेगा, मेडुला की वजह से देखने को मिलेगा।
तो हम कह सकते हैं कि 21 का आंसर क्या होगा, सेलिवेशन, और 22 का आंसर क्या होगा, बैलेंस ऑफ द बॉडी। वो यहाँ पे भी देख लेते हैं हम कि मेडुला के केस में हमने आंसर लिखा है सेलिवेशन और सेरेबेलम में हमने लिखा है बैलेंस ऑफ अ बॉडी। चलो आखिरी दो क्वेश्चन बच रहे हैं, यहाँ पर आपसे क्या पूछा है वो देख लेते हैं आखिरी दो क्वेश्चन में। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है बच्चों इंपॉर्टेंस ऑफ ओजोन लेयर, ठीक है, और दूसरे क्वेश्चन में आपसे पूछा है डेप्लेशन ऑफ ओजोन लेयर की ओजोन लेयर की इंपॉर्टेंस क्या है और डेप्लेशन किसकी वजह से हो रही है। तो इंपॉर्टेंस और डेप्लेशन दो टॉपिक पूछे हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंपॉर्टेंस की। तो इंपॉर्टेंस की अगर हम बात करें तो ozone ray absorption of UV radiation इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो 23 का आंसर क्या आएगा, ए आएगा, क्योंकि यूवी रेज को अब्जॉर्ब करने में ये हेल्प करती है। दूसरा बोला है आपको डेप्लेशन ऑफ ओजोन। डेप्लेशन किसकी वजह से होता है? ओजोन का सबसे ज़्यादा depletion C F C chlorofluorocarbon नाम की गैस की वजह से ही हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा, बी सी एफ सी। यानी सामने सामने ही आंसर थे जो आपको लिखने हैं। तो ये भी आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या है। पहले में लिखा है आपका इंपॉर्टेंस ऑफ ओजोन लेयर किसकी वजह से, एब्जॉर्प्शन ऑफ यूवी रेज की वजह से, और दूसरा डेप्लेशन ऑफ ओजोन लेयर किसकी वजह से हो रहा है, तो सी एफ सी की वजह से हो रहा है। तो यहाँ पर बच्चों हमारा सेक्शन ए खत्म होता है। अब हम आगे बढ़ेंगे सेक्शन बी की तरफ। आई होप सेक्शन ए आपको क्लियर हो गया और किस तरह से क्वेश्चन आते हैं ये सब आपको अभी सिंप्लीफाई हो रहा हो कि पहले छः एमसीक्यू आएंगे, फिर चार फिल इन the blanks, फिर चार ट्रू फॉल्स, फिर वन वर्ड आंसर, फिर आपका एक मिसमैच पेयर, फिर मैच द फॉलोइंग। इस पैटर्न में आपको क्वेश्चन पेपर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो अब चलते हैं हमारे सेक्शन बी की तरफ।